नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको आज की वीडियो लगेगी, क्योंकि कमेंट जो मैंने आज की वीडियो के लिए पिक किया है वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा और कमेंट मुझे अच्छा लगा है तो आपको भी वाकई बहुत अच्छा लगेगा। आप भी इससे काफ़ी मोटिवेट होंगे और हो सकता है कि आप अपने बच्चों को भी इससे मोटिवेट करें। अब कमेंट क्या है वो मैं आपको पढ़कर बताने वाला हूँ। देखिए, कमेंट मुझे किया है सन्नी कुमार ने। इनका कहना है कि सर मेरी एज अभी 23 की है, मैं एक स्टूडेंट हूँ, वीडियो देखकर काफ़ी इंस्पायर हुए हैं मेरी और अपनी पॉकेट मनी से बचाकर दो हज़ार रुपये की एसआईपी करना चाहते हैं अगले 20-25 साल के लिए, और इसको ये टाइम टू टाइम इंक्रीज़ भी करना चाहते हैं। तो इसके बारे में उन्होंने पूछा कि कौन सा फंड बढ़िया रहेगा। देखिए, प्लान्स की बात तो करेंगे, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आपने इतनी कम एज में इन्वेस्टमेंट का सोचा, ये बहुत ही अच्छी बात है। आपके कमेंट करने से, मेरे वीडियो के कमेंट के ऊपर बनाने से काफ़ी लोगों को मोटिवेशन मिलेगा और लोग भी इन्वेस्टमेंट अपना शुरू करेंगे। ये बहुत ही अच्छी बात है। पॉकेट मनी से बचाकर अगर कोई इन्वेस्टमेंट की तरफ जा रहा है तो ये वाकई बहुत अच्छी चीज़ है। देखिए, खर्च करना तो सभी जानते हैं, खर्च करने में सबको मज़ा आता है, लेकिन उन्हीं में से जब कुछ लोग इन्वेस्टमेंट करना सीख लेते हैं तो वाकई उनको फ्यूचर में काफ़ी बेनिफिट्स मिल जाते हैं। खर्च तो ये भी करेंगे, लेकिन कुछ ना कुछ अमाउंट फ्यूचर के लिए अगर बचा रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो जो मेरे व्यूअर हैं, देखिए मेरे व्यूअर्स तो सभी एज ग्रुप के हैं, जो बड़ी एज ग्रुप के हैं उनसे भी मैं कहना चाहूँगा आप भी अपने बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए इन चीज़ों के लिए कि भले ही आप थोड़ा-थोड़ा अमाउंट बचाएं, लेकिन उसको आप invest करना ज़रूर शुरू करें। अभी से इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे तो फ्यूचर में काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं सनी जी के कमेंट पर। कमेंट इनका बहुत ही अच्छा है, पॉकेट मनी से बचाकर इन्वेस्टमेंट करना वाकई मुझे बहुत ही अच्छा लगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, लॉन्ग टर्म के लिए निवेश ये कर रहे हैं तो स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। अभी क्योंकि ये शुरुआत कर रहे हैं, पॉकेट मनी से कर रहे हैं, आगे चलकर ये फ्यूचर में इनकी जॉब भी लगेगी तब ये अमाउंट को और भी बढ़ाएंगे, तो उसके बाद ये और भी फंड्स अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। लेकिन ये वाला जो इनका प्लान रहेगा, ये जो फंड रहेगा, ये सबसे ज़्यादा लंबे समय के लिए चलेगा, इसलिए इसको स्मॉल कैप में कंसीडर किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों आप सभी लोग वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा हमेशा की तरह, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। देखिए, सनी जी की जो अभी एज है वो इनकी 23 इयर्स की है, 23 इयर्स की, यानी कि इस एसआईपी को ईजिली मेरे हिसाब से 25 साल चलाया जा सकता है। और ऐसा हो सकता है कि पैसे की ज़रूरत ना पड़े ये और एसआईपी अपनी स्टार्ट कर दे और इन्वेस्टमेंट शुरू कर दें। इस सिंगल एसआईपी को ये अपने रिटायरमेंट तक भी ले जाएं, ऐसा भी हो सकता है। और अगर इसको रिटायरमेंट तक ले जाते हैं तो कितने बेनिफिट्स इनको देखने को मिल सकते हैं वो हम आज की वीडियो में ध्यान से समझेंगे। देखिए, फंड यहाँ पर स्मॉल कैप कैटेगरी का कंसीडर किया जा सकता है और फंड मैं इनको बताने वाला हूँ क्वांट की तरफ से, क्वांट स्मॉल कैप।
काफ़ी बढ़िया फंड है, काफ़ी बढ़िया इनकी होल्डिंग्स हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे सेक्टर्स में ये फंड निवेश कर रहा है, तो फ्यूचर में ये फंड अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। और देखिए इन्वेस्टमेंट हमारा लॉन्ग टर्म के लिए है तो इसलिए रिस्क भी यहाँ ऑटोमेटिकली घट जाएगा, क्योंकि जितने लंबे अवधि के लिए आप निवेश करते हैं mutual fund में रिस्क आपका कम होता चला जाता है। तो चलिए बात करते हैं सीधा क्वांट स्मॉल कैप फंड की। सबसे पहले बात करेंगे फंड साइज़ की। फंड साइज़ हमें देखने को मिलता है सत्रह हज़ार तीन सौ उनचास करोड़ रुपए का। ये हमें कुछ फंड साइज़ देखने को मिलता है। एक्सपेंस रेशियो की मैं बात करूं 0.7% का देखने को मिलता है। एक्सपेंस रेशियो दोस्तों वो खर्चे होते हैं जो किसी mutual fund कंपनी द्वारा हमारे फंड को मैनेज करने के लिए हमसे चार्ज किए जाते हैं। अब बात करते हैं होल्डिंग्स की, कि हमारे पैसे को निवेश किस तरह से किया जाने वाला है। देखिए स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड है, मिनिमम पैंसठ परसेंट पैसा तो उन कंपनी के स्टॉक्स में जाएगा जो रैंकिंग में 251 से लेकर 500 तक आएंगी। एयूएम वाइज देखें तो 5000 करोड़ से छोटे साइज की जो कंपनी होगी उसमें हमारा मिनिमम 65% पैसा निवेश किया जाएगा। ये इसका एक बेसिक है स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड का। ये आपको पता होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप स्मॉल कैप में पैसा निवेश कर रहे हैं तो आपका पैसा किन कंपनीज के स्टॉक्स में जाएगा। क्योंकि देखिए जो पैसा हम mutual fund में निवेश करते हैं, किसी भी mutual fund में निवेश कर रहे हैं, वो पैसा जाना तो stock market में ही है, लेकिन stock market में किन कंपनीज में जाना है ये डिपेंड करेगा कि आपने कौन से कैटेगरी के mutual fund में लगाया है। जैसे कि स्मॉल कैप की यहाँ बात कर रहे हैं तो वो उसका एक बेसिक मैंने आपको बताया कि 251 से 500 रैंक तक की जो कंपनियाँ होंगी वहाँ आपका मिनिमम 65% पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा। चलिए होल्डिंग्स देखते हैं किस तरह से यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन है। Small cap, large cap, mid cap. Small cap में कितना जा रहा है, मिड कैप में कितना जाएगा और लार्ज कैप में कितना जाएगा। लार्ज कैप इंडिया की टॉप 100 कंपनीज होती हैं। चलिए दोस्तों स्मॉल कैप में 66.93% पैसा हमारा निवेश किया जाएगा। मिड कैप में यहाँ कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया जाएगा और लार्ज कैप में यानी कि इंडिया की टॉप 100 कंपनी में 28.78% हिस्सा निवेश किया जाएगा। तो देखिए होल्डिंग्स बढ़िया हैं। अगर मैं सेक्टर वाइज होल्डिंग्स की बात करूं तो फाइनेंशियल वाले सेक्टर में, एनर्जी में, मेटल एंड माइनिंग में, हेल्थ केयर में और सर्विसेज जैसे सेक्टर्स में आपके पैसे को निवेश किया जाएगा। तो सेक्टर्स बहुत बढ़िया हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, फ्यूचर में काफ़ी अपॉर्चुनिटी है इन सेक्टर्स में, आपका पैसा भी काफ़ी यहाँ पर ग्रोथ कर सकता है। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ, देखिए रिटर्न्स की बात करूँगा सीधा लास्ट के टेन ईयर्स की। लास्ट के टेन ईयर्स में इस फंड ने कैसी परफॉर्मेंस दी है, कैसे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं दोस्तों, वो हमें देखने को मिलते हैं 28.7 सेवन टू परसेंट। तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स इस फंड ने लास्ट के टेन इयर्स में जनरेट किए हैं। अब अगर जैसा कि सनी जी का सवाल था, दो हज़ार रुपये महीना की एसआईपी यहाँ ये स्टार्ट कर देते हैं, two thousand rupees per month की एसआईपी, एक एग्जाम्पल से हम लोग इसको समझने की कोशिश करेंगे। अब रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, देखिए लास्ट के टेन इयर्स के रिटर्न्स आपके सामने हैं, अट्ठाईस परसेंट के रिटर्न्स हैं। अब फ्यूचर में कितने मिलेंगे ये किसी को नहीं पता, कम भी हो सकते हैं ज़्यादा भी हो सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, अच्छे अच्छे सेक्टर्स में इनकी होल्डिंग्स है, काफ़ी बढ़िया बढ़िया फंड्स में इनकी होल्डिंग्स है। अगर कंपनी वाइज भी आप थोड़ी सी होल्डिंग्स देखना चाहें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में, जियो finance सर्विसेज में, बिकाजी फूड्स में, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड में, तो कंपनी वाइज होल्डिंग्स बढ़िया है, काफ़ी अच्छी अच्छी जगह पैसे को निवेश कर रहे हैं, तो अच्छे रिटर्न्स आपको फ्यूचर में मिल सकते हैं। लेकिन पैसा stock market में जा रहा है इसलिए गारंटी नहीं है, फिक्स रिटर्न्स यहाँ नहीं है कि इतने ही मिलेंगे, ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। सेफ साइड हम लोग रिटर्न्स एग्जाम्पल के लिए जो लेकर चल रहे हैं अट्ठारह परसेंट लेकर चलते हैं। अगर हमें फ्यूचर में अट्ठाईस की जगह दस परसेंट कम कर लेते हैं, अट्ठारह भी मिल जाते हैं, तो हमारे कितने पैसे बन सकते हैं। अगर अट्ठाईस मिलते हैं तो कितने बनेंगे, उस पर भी मैं कैलकुलेशन आपको करके बताऊंगा। ड्यूरेशन देखिए, ड्यूरेशन यहाँ 25 इयर्स तक की मेरे हिसाब से ईजिली रखी जा सकती है। बाकी देखिए, आप पैसा निवेश करेंगे, आपको जब भी ज़रूरत हो आप पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपको 20 साल में पैसे की ज़रूरत है, आप विड्रॉल यहाँ से कर पाएंगे ईजिली, कोई दिक्कत नहीं है। आपको ज़रूरी नहीं है कि 25 साल पर मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ तो 25 पे आपकी एसआईपी रुक जाएगी, आपको उसको 30, 35, 40 साल तक भी ईजिली चला सकते हैं। जितना लंबे टाइम चलाएंगे उतना ही ज़्यादा बेनिफिट आपको होगा। इन्वेस्ट कितना होगा आपका पैसा वो देख लेते हैं और वैल्यू आपकी क्या बन सकती है। देखिए, साथ ही साथ इन्होंने कहा था कि मैं अपने पैसे को टॉप अप मतलब इंक्रीज भी करना चाहता हूं, यानी कि स्टेप अप एसआईपी ये करना चाहते हैं। अभी देखिए दो हज़ार रुपये की एसआईपी है, पच्चीस साल के लिए यहाँ पर रख लेते हैं हम लोग, और जो स्टेप अप है अगर दो सौ रुपये का यहाँ रख लेते हैं, अमाउंट इन्होंने नहीं बताया था, लेकिन दो हज़ार की एसआईपी पर दो सौ रुपये का स्टेप अप अगर ये लगा लेते हैं, हर साल दो सौ रुपये से उसको इंक्रीज़ करते हैं एसआईपी को, तो कितने रिटर्न्स बन सकते हैं। देखिए टोटल जो इनका इन्वेस्टमेंट है दो हज़ार की एसआईपी, पच्चीस साल मैंने ड्यूरेशन यहाँ रखी है, अट्ठारह परसेंट के रिटर्न्स एग्जाम्पल के लिए रखे हैं और दो सौ रुपये का यहाँ एक स्टेप अप लगाया है, तो जो टोटल इन्वेस्टमेंट है वो तेरह लाख बीस हज़ार रुपये का यहाँ बन जाएगा, तेरह लाख बीस हज़ार रुपये का। और जो फाइनली वैल्यू है वो दोस्तों बन रही है one point one point seven two crore रुपए की। ये वैल्यू देखने को मिल सकती है। रिटर्न्स 18 परसेंट रखे हैं, जो आज की डेट में 28 परसेंट के रिटर्न्स हमें मिल रहे हैं। अगर रिटर्न्स हमें फ्यूचर में भी 28 परसेंट के मिल जाते हैं तो ये जो वैल्यू है वो सिक्स टू करोड़ रुपए तक भी जा सकती है। जी हाँ बिल्कुल, जैसे कि पास्ट में 28 मिले हैं, अगर फ्यूचर में भी 28 मिलते हैं तो 11.62 सीआर तक आपको वैल्यू देखने को यहाँ से मिल सकती है। तो दोस्तों इसीलिए देखिए अपने बच्चों को भी आप लोग थोड़ा मोटिवेट कर सकते हैं, भले ही वो एक हज़ार रुपये से शुरू करें, लेकिन mutual fund में वो इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में वो अच्छे रिटर्न्स यहाँ से जनरेट कर पाएँ। अभी देखिए इनकी कैलकुलेशन मैंने 25 साल पर ही की, अगर यही कैलकुलेशन मैं 25 की जगह 30 साल कर दूँ तो ये जो वैल्यू है ये और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, बहुत बढ़िया अमाउंट आपको यहाँ देखने को मिल सकता है। अभी डिजिटल बोर्ड में जल्द ही लेने वाला हूँ, डिजिटल बोर्ड में आपके सामने हैंड टू हैंड कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा तो और भी आपको इंटरेस्टिंग वीडियो लगेगी उसमें, लेकिन अभी थोड़ा टाइम लगेगा, जल्द ही वो भी मैं ले लूँगा। बाकी दोस्तों आप अपने बच्चों को मोटिवेट करते रहें, जो Student's मेरी वीडियो देखते हैं उनसे भी मैं कहना चाहूँगा आप पॉकेट मनी से बचाइए, जैसे भी आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट कीजिए चाहे एक हज़ार से कीजिए, लेकिन एक एस I P आप फ्यूचर के लिए ज़रूर रखिए। मौज मस्ती लीजिए, खर्च भी कीजिए, थोड़ा सा अमाउंट अपने फ्यूचर के लिए ज़रूर अभी से आप बचा कर चलिए, आपके बहुत काम आएगा फ्यूचर में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे दोबारा कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूँगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन ये नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।